Welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं गुलाब जल और इसे बनाने का तरीका बहुत ही सिंपल है और इससे जो गुलाब जल बनता है वो बहुत ही प्योर होता है। इसके लिए हमने थोड़ी सी गुलाब की पत्तियाँ ली हैं और उन्हें अच्छे से अलग अलग कर लिया है। और ये फ्रेश गुलाब की पत्तियाँ हैं, ताज़े गुलाब के फूल हमने तोड़ के लिए हैं। और एक हमने पॉलीथीन ली है और पॉलीथीन के जो नीचे का हिस्सा होता है उसे हम एक धागे की सहायता से ऐसे बांधेंगे कि उसमें नीचे का हिस्सा है वो बंध तो जाए लेकिन उसके बीच में थोड़ा सा गैप रहे, क्योंकि जो ऊपर का हिस्सा है उसमें हम गुलाब की पंखुड़ियों को रखेंगे तो उससे जो गुलाब का जो जल है वो बनकर जो नीचे आएगा तो उसमें इतनी जगह रहे कि वो नीचे के हिस्से में इकट्ठा होता रहे। तो एक धागे की सहायता से हमने इस पॉलीथीन को थोड़ा ढीला करके बाँध दिया है ताकि गुलाब की पत्तियाँ नीचे नहीं गिरें, लेकिन उनका जो जल बनेगा वो नीचे के हिस्से में इकट्ठा होता रहेगा। और ऊपर के हिस्से में हमने गुलाब की पंखुड़ियों को अच्छी तरह से उसको भर दिया है। ये धीरे धीरे करके हम सावधानी से ऊपर के हिस्से में गुलाब की पंखुड़ियों को भर रहे हैं। और ऊपर के हिस्से को टाइट करके इस तरह से बांधना है कि उसमें एयर ना रहे। इसको हम अच्छी तरह से दबाकर और ऊपर के हिस्से को अच्छी तरह से कस के बाँध देंगे। इसको अच्छी तरह से हमने टाइट करके बाँध दिया है ताकि जो उसकी सारी एयर है वो निकल जाए और गुलाब की जो पत्तियाँ हैं वो अच्छी तरह से इसमें पैक हो जाएँ। और नीचे का हिस्सा हमें थोड़ा ढीला ही बांधना है। अगर टाइट बाँध देंगे तो जो गुलाब जल बनेगा वो ऊपर ही रह जाएगा और नीचे अलग से इकट्ठा नहीं होगा। इस बात का विशेष ध्यान रखना है। और इसको धूप में हम चार से पाँच दिन के लिए टांग देंगे।
इसको बाहर जो कपड़े सुखाने की जो रस्सी थी उसमें हमने इसे लटका दिया है। और नीचे का हिस्सा हमने अच्छी तरह से खोल दिया है ताकि गुलाब जल हमारे बिना किसी रुकावट के अच्छी तरह से नीचे इकट्ठा होता रहे। चार से पाँच दिन बाद देखेंगे, देखिए इसमें कितना नीचे गुलाब जल इकट्ठा हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। इसे हमने रस्सी पे से निकाल लिया है और नीचे कैंची की सहायता कट लगाकर हमने सारा गुलाब जल एक अलग से कटोरी में निकाल लिया है। अगर आपके पास ज़्यादा गुलाब की पत्तियाँ हैं और बड़ी पॉलीथीन है तो एक बार में आधी शीशी के लगभग गुलाब जल निकलता है। और इसे पानी, इसकी जो गुलाब जल निकालने का एक तरीका और है कि इसे हम किसी भगोनी में पानी भर के और उसमें गुलाब की पत्तियाँ डालकर उसे बॉयल करके भी निकाल सकते हैं, लेकिन उसमें क्या है, पानी की मात्रा भी रहती है थोड़ी बहुत। लेकिन ये जो गुलाब जल बना है वो बिल्कुल शुद्ध है, इसमें पानी की कोई मात्रा नहीं है। और इस तरह हमने बनाकर एक शीशी में इकट्ठा करके रख लिया है कांच की। और एक अगर आपकी आँखों में कोई प्रॉब्लम है या जलन होती है तो इसकी दो चार बूंदें आँखों में डालने से बहुत ही ठंडक मिलती है और गर्मियों में ये गुलाब जल बहुत ही फ़ायदा करता है। इसी तरह आप कोई बड़ी पॉलीथीन हो तो उसमें अच्छी तरह से निकाल सकते हैं ज़्यादा। मेरे पास थी नहीं तो थोड़ा सा ही निकला है। अगर आपको ये तरीका गुलाब जल बनाने का हमारे पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये तरीका कैसा लगा। धन्यवाद।